वाही गुर्जी का खालसा वाही गुर्जी की फते पहाडी राजेयां ते सूब्यानू जदो तीजे हमले उपर वी गुरुजी तो मूँ दी खानी पई ताउना ने रालके बहुत वदा अखटा के औरंग जेवनू चुठी लिखी चुठी वेचेसी गुरुजी दी ताकत ब बोद वद गई है ते दिनो दिन वादी जन्दी है असी एनना नू नहीं हरा सकते इस दा इलाज हून ही कर लेना जे देर कीती ता दिली दा राजवी चलेया जावेगा असी अपना पूरा जोर लगा बैठे हां औरंग जेवने पत्तर मिल उपर सेरकट जर्नाल साइद खान जो के रिष्टे वेच पीर बुद्धू शादा साला लगदा सी जे कर तो सी ओ वीडियो नई वेखी ता लिंक डिस्क्रिप्शन वेच है उसने दिली तो चलन लगया पराण कीता क्यो गुरू जी नू जिन्दा जा मुर्दा दिली ले आगे हाजर करेगा रिष्टे दारी वेचो पीर बुद्धू शादा साला सी उस दीविद्वा पैन बचया समेधस डोरा पेंट रहीं दी सी सड़ा नांदपुर दे रस्ते वेच पैंदा सी उसने जन्दे जन्दे रात अपनी पैन पास सदोरे कटी रात नू गलना करदे करदे उस दी पैन ने उसनू बहुत स पती उना उपर वार देते ने तैनु अजे तक्वी समझ नहीं पैंदी के गुरू दिलानी जानन वाला है। सैद खान ने अपनी पैंदी एकना मननी उसने पहाडी राजयानू नाल लेके नांदपुर ते हमला कार देता। एह नांदपुर उपर पहाडी राजयान दा चवथा हमला सी। सैद खान ने सैद बेग अते मोमन खान नू गुरू जी दी फोज वल्लों शाही दस्तिया नाल लड़ दे वेख्या। ता सोचन लगा जेह साच है के गुरू मना दियां बुजण वाला है। ता गुरू मेरे सम मने आगए, पहल नावारी तेरी है, वार कर जीस्ति पावन नाल तो दिल्ली तो चलके आया है। गुरूञी नउ सामने खड़ा देखके सैद खान वार करना पो लग्या। दिल्ली तो चलन लगके जmpने, उसने गुरूजी नू जिन्दा जा मुर्दा दिल्ली लेके उन द देखे सान साबत इतर बितर हो गए उसने अपनी तलवार गुरूजी जे चरना उपर राख दिती ते सीस ने वागे गुरूजी अगे बेंती कीती के उसनू भी जुलम दे खिलाफ सिंगा दे जथे नाल रालके लड़न दी आगया दिती जावे गुरूजी ने इस तरह करन द आगया ना दिती सैद खान ने गुरूजी दे कहन उपर जर्नाली त्याक के फकीरी तारन कार लई सारी उमर उसने प्रमातमादी पक्ती वेच गुजार दिती जिते ताको हो सके अगरीब नी मत किती एकवारी गुरू अगे रखी तलवार उसने फिर नहीं फड़ी वाहे ग गुरूजी का खालसा वाहे गुरूजी के फते